देखिए दोस्तों, अगर आप भी ग्रुप डी जो रेलवे में भर्ती होती है उसकी तैयारी करते हैं तो आपके लिए जो है एक बड़ी महत्वपूर्ण सूचना जारी की गई है। सूचना जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, सभी को जानना ज़रूरी है। उसके साथ ही साथ इसकी जो भर्ती है, ग्रुप डी की जो भर्ती है वो कब तक आने वाली है, कितने पदों पे भर्ती होने की संभावना है, इससे रिलेवेंट जो है सभी जानकारी इस हम वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप भी मान लीजिए अभ्यर्थी हैं, ग्रुप डी की तैयारी करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये अपडेट के बारे में आपको पता होना चाहिए, नहीं तो आगे चल के आपको काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो आखिर क्या कुछ अपडेट है, सभी चीज़ों को इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, government of India ministry of railways के द्वारा एक जो है नोटिस जारी किया गया है। और आपको बता दें कि रेलवे में जो लेवल वन की भर्ती होती है, जिसको आप ग्रुप डी बोलते हैं, जिसको अभी आप ग्रुप सी भी बोल सकते हैं, ठीक है, तो उसका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसमें जो है बदलाव किए गए हैं। बदलाव किए नहीं गए हैं बल्कि कुछ छूट दिया गया था उसको फिर से वापस यहाँ पे लिए गए हैं। अब इन फ्यूचर 2000 मतलब 19 के बाद, जैसे 19 के बाद अभी तक जो है लेवल वन की भर्ती नहीं आई हुई है, तो 19 के बाद जो भी भर्ती आएगी ना उसमें जो है यही एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है मांगा जाएगा और आपको फुलफिल करना होगा, अन्यथा आप जो है रेलवे में जो लेवल वन की पोस्ट होता है उसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अब इसमें कुछ डिपार्टमेंट रखी गई है, जिस डिपार्टमेंट में अगर आप जाना चाहते हैं लेवल वन के तहत तो आपको जो है यही एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे फुलफिल करना होगा। सबसे पहले आपको हम समझाते हैं कि इसमें हुआ क्या था कि 2018 और 19 में आप देखेंगे 2018 और 19 में जो है भर्ती आई हुई थी, जिसमें जो भी अभ्यर्थी है उनको जो है छूट दिया गया था कि आप जो है टेंथ पास पर ही लेवल वन की जो भर्ती है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन फिर से जो है उसको यहाँ पे वापस लिया जा रहा है बोर्ड के द्वारा। साफ साफ यहाँ पे बोला गया है कि उसको जो है फिर से हम लोग वापस कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या होगा कि जो भी फ्यूचर में 2019 के बाद जो भी फ्यूचर में अब रेलवे की लेवल वन की भर्ती आएगी और कुछ डिपार्टमेंट भी यहाँ पे रखे गए हैं, उस डिपार्टमेंट में आती है तो आपको जो है ये क्वालिफिकेशन फुलफिल करना होगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है कौन-कौन से डिपार्टमेंट रखे गए हैं। तो डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग आप आएंगे तो यहाँ पे जानकारी दी गई है, ठीक है। तो आइए हम समझाते हैं कि पहले डिपार्टमेंट को समझ लीजिए कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट इसमें रखे गए हैं। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि जो भी लेवल वन के तहत अगर आप टेक्निकल डिपार्टमेंट में जाना चाहते हैं, ठीक है, भर्ती होना चाहते हैं, तो जैसे कि सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हो गया, मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल एंड सिग्नल जो टेलीकॉम डिपार्टमेंट हो गया, या फिर जो कार्टिंग विंग होता है, इन जैसे जो डिपार्टमेंट में अगर आप लेवल वन के तहत भर्ती होना चाहते हैं तो यहाँ पे बोला गया है कि आप टेंथ पास के साथ अगर आपने नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट यानी कि आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है एनएससी के द्वारा, तो आप जो यहाँ पे एलिजिबल हो पाएंगे। और नहीं तो अगर आपने दसवीं के पास के साथ साथ अगर आपने आईटीआई किया हुआ है तो ही आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यानी कि आप केवल मैट्रिक जो है पास हैं और आवेदन करना चाहते हैं तो केवल मैट्रिक पास पे आवेदन नहीं कर पाएंगे। हालांकि मैट्रिक के बाद अगर आपने एनएससी के द्वारा जो आपका अप्रेंटिसशिप कराया जाता है अगर आपने किया हुआ है तो आप यहाँ पे इन डिपार्टमेंट में लेवल वन के तहत जो है पदों पे भर्ती हो सकेंगे। या फिर आपने टेंथ के साथ आईटीआई रिलेवेंट डिपार्टमेंट के द्वारा जो भी ट्रेड है उसमें किया हुआ है तो आप यहाँ पे जो है भर्ती हो पाएंगे। अब इसमें देखिए लेवल वन में जो है और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट में भर्ती आती है, जैसे कि मेडिकल लाइन में आप हेल्पर में जा रहे हैं तो उसमें आपको आईटीआई नहीं देना पड़ेगा, केवल आप टेंथ पे अप्लाई कर सकते हैं। या फिर उसमें जो गेट मैन वगैरह वगैरह होता है उसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो टेंथ पे अप्लाई कर सकते हैं। कुछ माने टेक्निकल छोड़ के जो भी यहाँ पर डिपार्टमेंट दिए गए हैं इसको छोड़कर अलग कोई डिपार्टमेंट में भर्ती आती है लेवल वन के तहत तो उसके लिए आपसे जो है आईटीआई या फिर अप्रेंटिसशिप नहीं मांगा जाएगा, लेकिन टेंथ पास पे पास पे जो है आवेदन आप कर पाएंगे। तो यहाँ तक आप समझ गए। अब आप कहेंगे कि नोटिफिकेशन आप कहाँ से लिए हुए हैं, इसका सत्यता क्या है, तो आपको हम बता देंगे। देखिए थोड़ा सा हम इसको बैक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे तो हमने जो है आरआरबी जो सिकंदराबाद का ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ से इस नोटिफिकेशन को हमने डाउनलोड किया हुआ है। क्योंकि यहाँ पे आप आएंगे तो देखिए यहाँ पे अटेंशन करके जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग जो है यहाँ पे नोटिस जारी किया गया है। आप इसको हिंदी इंग्लिश दोनों में डाउनलोड कर सकते हैं और आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं जो चीज़ों मैंने आपको समझाने की कोशिश किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप railway recruitment cell western railway के ऑफिशियल पोर्टल पे आएंगे तो पोर्टल पे ही यहाँ पे इसका जो है इंपॉर्टेंट यहाँ पे नोटिस जारी कर दिया गया है। और इसमें वही बात बोला गया है कि दो हज़ार अठारह उन्नीस में जो है आपको छूट मिला हुआ था कि टेंथ पास पे ही अप्लाई कर सकते थे, लेकिन अभी फिर से उसको वापस ले लिया गया है। अब यहाँ पे जो भी दो हज़ार उन्नीस के बाद जो भी भर्ती आप फ्यूचर में आने वाली है उसके लिए जो है आपको टेंथ प्लस आईटीआई नहीं तो टेंथ प्लस अप्रेंटिसशिप आपके पास होना चाहिए, तभी जो है इन डिपार्टमेंट में आप जो हेल्पर के पदों मतलब लेवल वन की जो भर्ती होती है उसके लिए आप आवेदन कर पाएंगे, यानी ग्रुप डी के लिए आवेदन कर पाएंगे। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि रेलवे में जो ग्रुप डी की भर्ती है वो कब तक आने वाली है। देखिए दोस्तों, आपको हम बता दें कि अभी इसके लिए जो है ज़्यादा कोई मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन न्यूज़ पेपर की मांगने और कुछ पोर्टल की माने तो आपका जो भर्ती है इस आ, मतलब साल के लास्ट तक, यानी कि आपका जो है नवंबर या फिर दिसंबर में इसकी जो भर्ती है लगभग पचहत्तर से लेकर अस्सी हज़ार पदों पे यहाँ पे आने वाली है, ठीक है। और नहीं तो जो 2024 का मतलब स्टार्टिंग है उसमें जो है आपको भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो देखने को मिल सकता है। फिलहाल ये कोई मतलब वैलिड जानकारी नहीं है, कुछ पोर्टल के माध्यम से आई जानकारी और कुछ पेपर के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से आई जानकारी के बिहाफ पे आपको बताई जा रही है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि हर जो रेलवे रिक्रूटमेंट सेल का जो ऑफिशियल पोर्टल है वहाँ पे इसका जो है नोटिस दिया जा रहा है कि अब आपका जो भर्ती होगा लेवल वन का, उसमें जो है अगर आपने टेंथ करके अप्रेंटिसशिप किया हुआ है तो आवेदन कर सकते हैं, नहीं तो टेंथ करके आपने आईटीआई किया हुआ है तो ही आपको इन डिपार्टमेंट में, बेसिकली मैं जो डिपार्टमेंट आपको दिखाया उसमें आप जो है भर्ती हो पाएंगे। बाकी कुछ अलग अलग डिपार्टमेंट होता है जिसमें टेंथ बेसिस पे आपको जॉब का जो है मौका मिलेगा। उम्मीद करते हैं कि आपको जानकारी मिल गया होगा। फिर भी आपके मन में कोई सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।